नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल rare facts में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बादाम के बारे में बात करेंगे। बादाम में कई विटामिन और मिनरल्स पाए जाते हैं। ये vitamin E, zinc, calcium, magnesium और ओमेगा थ्री फैटी एसिड का एक बेहतरीन स्रोत है। इसमें fibre, carbohydrate, amino acid, fat होता है जो कि सिर दर्द, मुंह की दुर्गंध, दस्त, खुजली आदि को दूर करता है। दोस्तों, बादाम कमजोरी दूर करने के साथ साथ याददाश्त को तेज करने में मदद करता है। इसके फल का प्रयोग मेवे की तरह पौष्टिक पकवान बनाने में तथा औषधि कार्य में किया जाता है। दोस्तों, बादाम खराब कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में मदद कर, कर सकता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ावा देता है। इससे दिल की सेहत अच्छी रहती है। दोस्तों, भीगे हुए बादाम रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। कहा जाता है प्रतिदिन 22 से 14 बादाम का सेवन हम कर सकते हैं। अनेकों शोधों से ये ज्ञात हुआ है कि रोजाना इतनी मात्रा में बादाम खाने से मोटापा भी नहीं होता है। मैं आपको बता दूं कि बादाम का पेड़ भी आड़ू की तरह ही दिखता है और उसे भी आड़ू के समकूल परिस्थिति में उगाया जाता है। बादाम आड़ू परिवार का ही फल है। बादाम का उल्लेख प्राचीन बाइबल और प्राचीन यूनान के इतिहास में भी मिलता है। सन 1700 के बाद बादाम की विभिन्न किस्में भी खोजी गई है और उनमें कैलिफोर्निया से निर्यात होने वाले बादाम की किस्में सर्व सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है। दोस्तों, ये भी कहा जाता है कि महात्मा गांधी जी प्रतिदिन सुबह बादाम का सेवन करते थे। बादाम को ड्राई फ्रूट्स का राजा कहा जाता है और इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू के कारण इसका सेवन सबसे अधिक किया जाता है। हमारे शरीर को मैग्नीशियम की रोजाना जरूरत 310 से 420 mg होती है, जो कि सिर्फ 56 ग्राम बादाम खाने से आपको 150 ग्राम 150 mg मैग्नीशियम मिल जाता है। बादाम में काफ़ी मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। प्रोटीन न केवल आपको एनर्जी देता है बल्कि मस्तिष्क की कोशिकाओं को भी रिपेयर करता है, जिससे किसी भी काम में दिमाग लगाना और फिर सोचने समझने की शक्ति एकदम से बढ़ जाती है। रिसर्च में ये भी बातें सामने आई कि यदि कोई व्यक्ति दिन में पाँच बादाम खाता है तो उसे हार्ट अटैक का खतरा 50% तक कम हो जाता है। दुनिया के 80% बादाम कैलिफोर्निया में उगाए जाते हैं। कैलिफोर्निया बादाम खेतों में सेंट्रल वैली के 500 मील की दूरी पर साढ़े छः हजार इसके उत्पादक हैं। बादाम तीन हिस्सों में पेड़ पर उगते हैं, पतवार, खोल और करनेल। अमेरिका में सभी बेचे जाने वाले बादामों को सैल्मोनेला और अन्य बैक्टीरिया विकास को रोकने के लिए पाश्चराइज्ड भी किया जाता है। दोस्तों, पेड़ से बादाम को हाथ से नहीं निकाला जा सकता। इसको निकालने के लिए एक प्रोसेस होती है और ये एक मशीन द्वारा हिलाकर झाड़ लिए जाते हैं। उसके बाद एक प्रोसेस से इसको निकाल लिया जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।